हमारी सरकार ने शर्म को घोलकर पी लिया है। जिस राज्य के किसी गांव से यह खबर आए कि गांव की महिलाओं ने अपने घरों और गांव को बचाने के लिए उन साड़ियों को बांध बनाने के लिए दे दिया जिसे वह पहना करती थी, तो आप क्या सोचेंगे। सबसे हैरानी की बात है कि यह सब कुछ पिछले नौ दस दिनों से चल रहा है, जहां गांव के लोग अपने घरों को सुरक्षित रखने के लिए खुद से बांध का निर्माण कर रहे हैं, लेकिन स्थानीय प्रशासन को इसके बारे में कोई जानकारी ही नहीं है। देश के बड़े मीडिया चैनल इस खबर को दिखा रहे हैं, वे इस खबर के बारे में लिख रहे हैं, लेकिन हमारी सरकार ने अपनी आंखों पर ना जाने कौन सा पट्टी बांधा है कि उसे यह सब कुछ नहीं दिख रहा है। हमारी सरकार को यह सब नहीं दिख रहा है कि कहीं किसी मरीज को चारपाई पर टांग कर पानी के बीच से होते हुए अस्पताल पहुंचाया जा रहा है, तो कहीं गांव की महिलाएं अपनी साड़ी को दान दे रही हैं जिससे बांध बनाया जा सके और उनके घरों को बचाया जा सके। गांव के ग्रामीण खुद मिलकर लगभग सात सौ मीटर लंबे बांध का निर्माण कर रहे हैं, लेकिन स्थानीय प्रशासन के पास इतनी भी शक्ति नहीं है कि वह उन्हें कुछ मदद मुहैया करा सके। अब नमस्कार, हमारा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं Janta Junction का विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। दिल्ली के अस्पताल में यहाँ का इलाज कराने वाले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को यह कहां दिख रहा होगा कि बेतिया के महादेवा गांव के पास गांव की महिलाएं अपना साड़ी दे रही हैं जिससे बांध का निर्माण हो सके, और यह सब कुछ पिछले नौ दस दिनों से चल रहा है, लेकिन प्रशासन के पास इसकी कोई जानकारी है ही नहीं। ग्रामीणों ने जब देखा कि दो सौ एकड़ की खेती कट गई है और अब गांव कटने वाला है, तब उन्होंने फैसला लिया कि अब जो करना है वो उन्हें खुद करना पड़ेगा। समाज की मजबूरी भी है कि जहां सरकार और सरकारी तंत्र फेल हो जाए वहां मजबूरन उसे आगे आने पड़ता है। ग्रामीणों ने सरकारी अधिकारियों से कई बार बातचीत की और उनसे गुहार किया कि किसी प्रकार से बांध को बनाया जाए जिससे उनका गांव बच जाए, लेकिन अधिकारियों ने बात को अनसुना कर दिया। जब कोई चारा नहीं रहा तब ग्रामीणों ने आपस में चंदा बटोरना शुरू किया और इस प्रकार से चार लाख रुपया इकट्ठा किया गया। एक हजार बांस की भी व्यवस्था हुई। इसके बाद से ग्रामीणों ने खुद से सात सौ मीटर लंबा बांध बनाने का काम शुरू कर दिया। दिक्कत यह आई कि बालू को बोरे में डालकर बांध पर रखने के लिए उनके पास कोई जाली ही नहीं था। सरकार की तरफ से उन्हें क्या मदद मिल सकती थी यह उन्हें बखूबी पता था। और फिर गांव की महिलाएं सामने आई, उन्होंने बालू को रखने के लिए अपने साड़ियों को दे दिया, जिसके बाद से सात सौ मीटर लंबा बांध बनाने का काम शुरू हो गया। अब लगभग नौ दस दिन से ग्रामीण साड़ी में बालू वाला बोरा डालकर बोरा को भरकर साड़ी के अंदर डालते हैं और उस प्रकार से बांध का निर्माण कर रहे हैं, लेकिन किसी भी सरकारी अधिकारी या फिर जनप्रतिनिधि ने यह जरूरी नहीं समझा कि एक बार उनसे जाकर मिला जाए और उनकी परेशानी को समझा जाए। यह बिहार है जहां काम के नाम पर सिर्फ वादा होता है और जब राज्य में लोगों को सरकारी तंत्र की जरूरत होती है तब नेता और अधिकारी आंख बंद कर आराम से अपने घर में सोते हैं। एक और फोटो पश्चिमी चंपारण का ही सोशल मीडिया पर घूम रहा है, जिसमें दिख रहा है कि चरपाई पर कुछ युवा किसी को उठाकर ले जा रहे हैं। चरपाई पर जो लड़की लेटी है उसकी तबीयत खराब है और ग्रामीणों के पास इतनी सुविधा भी नहीं है कि उसे वहां से अस्पताल पहुंचाने तक की कोई व्यवस्था हो।
अब सोचिए कि अगर बाढ़ में बीमारी फैलने से किसी की तबीयत खराब हो तो फिर हमारी सरकार वहां पर क्या सुविधा मुहैया करा पाएगी। यह तस्वीर बता रहा है कि आजादी के इतने सालों बाद भी हमारा बिहार किस हालत में है और किस प्रकार से अपनी मूलभूत सुविधा के लिए तरस रहा है। यहाँ कोई बड़े-बड़े फैक्ट्रियों की बात तब करेगा जब उसके पास मूलभूत सुविधा होगी। जिस बिहार में अभी इस बात के लिए लड़ाई चल रही है कि हमें सड़क चाहिए, हमें अस्पताल चाहिए, उस बिहार में बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों की बात करना ही बेईमानी होगी। हर साल सैकड़ों करोड़ खर्च करने के बावजूद बिहार में बाढ़ का आना तय होता है और इसमें सरकार का कोई दोष भी नहीं है, क्योंकि यह तो एक प्राकृतिक आपदा है। बाढ़ में डूबे लोगों के पास खाना बनाने के लिए जगह नहीं है, लेकिन सरकार में बैठे लोग सब ठीक होने का दावा कर रहे हैं। एक और खबर आई कि आठ साल पहले जिस सड़क का निर्माण पांच सौ करोड़ से हुआ था, वह बारिश के कारण धंस गई। उत्तर प्रदेश और बिहार को जोड़ने वाली इस सड़क के धंसने के कारण दोनों प्रदेशों का एक दूसरे से संपर्क टूट गया। समाचार पत्रों में लिखा गया कि तेज बारिश ने पांच सौ करोड़ की लागत से बनी सड़क की गुणवत्ता की पोल खोल दी है। हमारे मुख्यमंत्री जो अभी अपने आंख का इलाज कराकर दिल्ली से वापस लौटे हैं, उन्हें शायद यह सब कुछ नहीं दिख रहा है। उन्हें नहीं दिख रहा है कि बिहार में किस प्रकार से बाढ़ ने कहर बरपाया है, या फिर वे इंतजार कर रहे हैं कि जब मामला और बिगड़ जाएगा तब सामुदायिक किचन वगैरह का इंतजाम कराया जाएगा और बताया जाएगा कि सरकार तो आम जनता के साथ हर परिस्थिति में खड़ी है। बाकी सरकार को शर्म आनी चाहिए कि जो काम उसे करना चाहिए वह मजबूरन ग्रामीण कर रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आगे बाढ़ से जुड़ी या फिर जो भी अन्य जानकारी आएगी उसे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। वीडियो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष रसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।